नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Hindi Knowledge show में। तो दोस्तों, चाहे आप माने या ना माने, लेकिन तुर्की के कान लड़ाकू विमान ने दो देशों की नींद उड़ाकर रख दी है। पहला है अमेरिका, दूसरा है भारत। अमेरिका इसलिए क्योंकि अमेरिकी प्रशासन कभी नहीं चाहता था कि रेचप तैयब अर्दोगान के राष्ट्रपति होते हुए तुर्की जैसे देश के हाथ में इतनी घातक टेक्नोलॉजी आए, और इसीलिए नाटो देश का सदस्य होते हुए भी अमेरिका ने बाकी के नाटो देशों को F-35 stealth लड़ाकू विमान दिया, लेकिन तुर्की को नहीं दिया। यहाँ तक कि तुर्की शुरुआत में F-35 programme में शामिल था। F-35 के कई सारे जो स्पेयर पार्ट थे या कई जो हिस्से थे वो तुर्की में ही मैन्युफैक्चर होने थे, लेकिन अमेरिका ने अर्दोगान की वजह से तुर्की को इस प्रोग्राम से बाहर भी कर दिया था और उसी वजह से तुर्की ने गुस्से में आकर अपने कान लड़ाकू विमान को बनाने की ठानी थी। आज वो बनकर तैयार है, उड़ान भी भर रहा है। हालांकि ये कितना स्टेल्थ है, क्या इसकी इंजन की परफॉर्मेंस है, क्या लड़ाकू विमान की परफॉर्मेंस है, ये आने वाले दिनों में हमें पता लग पाएगा, लेकिन फिलहाल के लिए तुर्की स्टेल्थ क्लब में शामिल हो चुका है। वहीं बात करें भारत की, तो हमारे लिए सबसे ज़्यादा चिंता की बात है, क्योंकि अमेरिका के पास F-35 है, F-22 है, वो बड़ी आसानी से इसकी काट कर लेगा, बल्कि उससे कहीं ज़्यादा लीथल टेक्नोलॉजी अमेरिका के पास है, इसलिए वो टेंशन में इतनी नहीं है। भारत ज़्यादा है, क्योंकि ये बात आप लगभग मानकर चलिए कि आने वाले कुछ ही सालों में ये तुर्की का कान स्टेल्थ लड़ाकू विमान आपको पाकिस्तानी वायुसेना के हाथों में देखने को मिलेगा। और ऐसी स्थिति में भारतीय वायुसेना को एक बड़े खतरे का सामना करना पड़ेगा, क्योंकि इतनी लीथल टेक्नोलॉजी हाथ में आने के बाद पाकिस्तान की वायुसेना शांत नहीं बैठने वाली, ये कोई ना कोई शरारत ज़रूर करेंगे। वहीं दूसरी तरफ हमारे चीन है जो अपने जे ट्वेंटी स्टेल्थ लड़ाकू विमान में लगातार सुधार कर रहा है, और ये बात अमेरिकी एक्सपर्ट कह चुके हैं कि भले ही जे ट्वेंटी आज स्टेल्थ ना हो, लेकिन आने वाले कुछ ही सालों में चीनी सरकार इसे स्टेल्थ बना सकती है, क्योंकि वो दबाकर पैसा इन्वेस्ट कर रहे हैं अपने इस जे ट्वेंटी पर। इसीलिए अब सवाल ये उठ रहा है कि क्यों ना भारत भी एक स्टेल्थ लड़ाकू विमान तुरंत खरीद ले, क्योंकि पिछले कुछ महीनों से एमका लड़ाकू विमान बनाने की जो प्रोग्रेस है वो बहुत ही ज़्यादा स्लो हो चुकी है और इसे बनने में कुछ साल का वक्त लगेगा। इसीलिए सवाल ये उठता है कि क्या हम अपने सुखोई 30 और राफेल लड़ाकू विमानों के भरोसे अपनी वायु सीमा को ऐसे ही छोड़ दें, जबकि हमारे दुश्मनों के पास स्टेल्थ टेक्नोलॉजी आ चुकी है जो कि रडार को, एयर डिफेंस सिस्टम को आसानी से चकमा देकर हमारी वायु सीमा का उल्लंघन आसानी से कर सकते हैं। इसीलिए भारत के डिफेंस सर्कल में अब स्टेल्थ लड़ाकू विमानों को लेकर चर्चा तेज हो चुकी है। और इसी बीच एक बहुत बड़ी खबर सामने आई है। खबर ये कि अमेरिका का F-35 लड़ाकू विमान भारत आ रहा है। जी हाँ, इसको लेकर चर्चा खूब है और बताया जा रहा है कि इस साल तरंग शक्ति 2024 पहला भारत का मल्टीनेशनल युद्धाभ्यास होगा, जिसमें कई देशों की वायुसेनाएं हिस्सा लेंगी।
इसमें फ्रांस अपना राफेल लेकर आएगा, यूरोप की तरफ से यूरो फाइटर टाइफून आएगा, वहीं अमेरिका अपना एफ फिफ्टीन ई एक्स और इसके अलावा F A eighteen super Hornet लेकर आएगा। और चर्चा ये भी है कि अमेरिका अपना एफ थर्टी फाइव लड़ाकू विमान भी लेकर आ सकता है, क्योंकि आपको याद होगा कि पिछले ही साल जो भारत में एयर शो हुआ था उसमें भी अमेरिका का एफ थर्टी फाइव आया था और इस बार अमेरिका दोबारा इसे लेकर आ सकता है ताकि भारतीय वायुसेना इसे अच्छे से देखकर एक्सपीरियंस कर सके। और अमेरिका ऐसा इसलिए करेगा क्योंकि भारत की MRFA deal इस साल फाइनल होने की पूरी उम्मीद है, जिसके तहत भारत 114 लड़ाकू विमान खरीद सकता है। अमेरिका पहले इस डील में अपने F A eighteen super Hornet और एफ फिफ्टीन ई एक्स को पेश कर रहा था भारत के सामने कि आप हमसे ये खरीद सकते हैं, लेकिन वो अब भारत की ज़रूरतों को देखते हुए एफ थर्टी फाइव को भी भारत के सामने पेश कर सकता है, क्योंकि अब से एक डेढ़ साल पहले तक अमेरिका भारत को एफ थर्टी फाइव देने में कंफर्टेबल नहीं था, लेकिन हाल ही में अमेरिकी कांग्रेस में ऐसे बिल पास हुए हैं जिसके तहत अमेरिकी सरकार भारत को अपनी क्रूशल टेक्नोलॉजी भी बेच सकती है, जैसे कि स्टेल्थ लड़ाकू विमान। और अमेरिका इस साल तरंग शक्ति युद्ध अभ्यास के दौरान इसे भारतीय वायुसेना के सामने दोबारा पेश करके भारत के साथ बातचीत यहां पर कर सकता है। हालांकि कुछ लोगों को जिन्हें नहीं पता एफ थर्टी फाइव की बात हम इतनी ज़्यादा क्यों कर रहे हैं, वो इसलिए क्योंकि इस समय धरती पर दो ही प्रॉपर स्टेल्थ लड़ाकू विमान मौजूद हैं। पहला है अमेरिका का एफ ट्वेंटी टू रैप्टर, दूसरा है अमेरिका का एफ थर्टी फाइव, यानी कि अमेरिका के पास ही ट्रू फिफ्थ जनरेशन टेक्नोलॉजी मौजूद है। तुर्की का जो कान है, जिसे तुर्की स्टेल्थ लड़ाकू विमान कह रहा है, अभी उसे वैलिडेट नहीं किया गया है। वहीं रूस का सू फिफ्टी सेवन और चीन का जे ट्वेंटी भी पूरी तरीके से स्टेल्थ लड़ाकू विमान नहीं है। स्टेल्थ की कैटेगरी में सिर्फ दो ही आते हैं, एफ ट्वेंटी टू या फिर एफ थर्टी फाइव। यही दो प्रॉपर स्टेल्थ लड़ाकू विमान है। ऐसे में अगर भारत एफ थर्टी फाइव की तरफ जाता है तो बड़ी आसानी से हम चीन के जे ट्वेंटी की भी काट कर सकते हैं। इसके अलावा तुर्की का जो कान है उसे तो बहुत ही आसानी से कर जाएंगे, क्योंकि तुर्की ने उसे एफ थर्टी फाइव की कॉपी से ही बनाया है। जी हाँ, इस पर एक प्रॉपर वीडियो आ रही है, आधी तैयार हो चुकी है, कल सुबह तक आपको हंड्रेड परसेंट वो मिल जाएगी, जिसमें मैं आपको बताऊंगा कि कैसे जादुई तरीके से तुर्की ने अपना ये कान लड़ाकू विमान तैयार किया है, वो भी इतना जल्दी।